कि इसकल्ड वाइपर है और इसके साथ हमारा खनबो आज पहली बार रहने वाला है कि इससे पहले हमने एक कैटी स्नेक को सोई समझा था लेकिन हमने उसके बारे में किया तो पता चला कि वह एक कैटी स्नेक था और हम उसको सोई स्कल्ड वाइपर आया है तो बहुत कुछी है में दिखाना नए ने पहुजारों पर इस्तिमाल करना पड़ रहे सांप एक सब्सक्राइब और पहली बार हमने एक बार कैटी सब्सक्राइब जो अपनी खुर्दरी ताउचा को आपस में रगट करें विचितर सी आवाज उत्पन करता है लेकिन अब यह जटीन रेस्क्यू है अपी सुन्दर साफ है लेकिन बेहत कतनाग भी है यह गर्मी के चलते लगबग नमी और थोड़ी उसके चलते हां आगे है इसमें गुष गया है इसमें गुष गया है चलत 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 तो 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 घर इफड़ा रही है बाहरा रहें जाओ आपी बदा तरी जुआ थिया डंप यह जाए रही तबदा वेगाले देखर शाहकी इसमें खाई अरे इनल उत्तर आप क्या साम जो तो अर दबंबहता आसान से कल जातों लिकिन इया कि तो जिद्धी साप निदर आले हुआ हुआ है भी जया हुआ है पॉर पॉर जया हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर लिए लेकिन अभी ये रेस्क्यू काफी हाड रहा हमर लिए पहली वार अन्बो वेस्साफ के साथ काफी जिद्दी साफ है ये हमें डर भी लगा वा था क्योंकि इसकी हमें क्वालेटी का भी सामना पहली बार हुआ तो इसके क्या एटिटूड रहने वाले हैं इसका भी ज्याद़ पता नहीं था लेकिन हम देखेंगे सब्सक्राइब कुछ पोष्ट्साइब कि दूर रहे हैं ना इसका में बंद कर लिया है अब बहदी खतरनाक इसाफ सोई स्कल्ड वाइपर और काफी खतरनाक रेस्क्यू था यह वारतों में चक्मा दे के दिवार में चुप गया था लेकिन अब हम ने इसको रेस्क्यू कर लिया और विसको जंगल में कहीं चूड़ देंगे तब तक के लिए अधन्यवाद हमारे रिलीज पॉइंट पर आ गए हैं और इस खतरनाक साफ को यहीं कहीं रिलीज कर देंगे तो यह पाड़ी चेतरे पुरी तरे जंगल है जंगल में इन साफों को लगबग रेस्क्यू करके यहीं रिलीज करते हैं और हमारे कई स्पोर्ट हो रहे हैं लोकेशन के एकोड लें रहे हैं तो हम यहीं पर रिलीज करेंगे वाएक फैस यह काफी खूर जगां थे हो लगबग भिशे मैचिंग का ही होगा कि इस का कलर भी लगबग इसी तो हम इसको नेचुरल परियावास उसे में रिलीज करेंगे तो इसको यहीं कहीं रिलीज कर देते हैं अब यह सानती के साथ इसमें बैठा हुआ है लेकिन यह फुफकार रहा है और इसके बारे में एक और जानकरी है कि अपने सरीर को रगड के अलग सी आवाज उत्पन करते हैं लेकिन अभी फिलाल देख सकते हैं यह कितनी दूरी तक हमला करने का परियास कर हर एक मुमेंट पर हमला कर रहा है इस जिद्वे के अंदर भी यह शानती से बैठा हुआ नहीं है यह देखिए य यह आवाज इसकेन पर जो इसकल बनी हुई है उससे रगडने से निकल रही है आप देख रहे हैं दोस्तों इसी आवाज के साथ यह चेताव नहीं जारी करता है कि मुझसे सावधा नहीं बरते हैं वरना मैं आपको काट लूँगा और यह काटने के बाद हमें होस्पिटल तो पहुंचा ही देगा दोस्तों इस तरीके का सांप है आप देख सकते हैं एक ही जगे पर यह स्प्रिंग की तरह है वाओ इसके आवाज सुनने को मैं काफी देर से बहताब था मैं यहीं सोच रहा था कि यह आखिर चुप क्यों है इसने अपना असली रूप दिखा दिया आप देख सकते हैं यह आवाज आप जो सुन रहे हैं इसकी स्केन पर बनीवी स्केल से निकल रही है इसको रगड के एक विचित्र से वाज निकालता है इसकी तोचा का भी खुर्दरी है दोस्तों मैं इसी तोचा वाला सांप पहली बार देख रहा हूं यह वाइपर को मैं इसके आवाज सुनना से काफी प्रभवित हूं मैंने इसके बारे में सुनाई था लेकिन आज इसके आवाज भी हमने सुन ली है यह वाज मुझ की बजाए अपनी तवचा को रगड कर निकालते हैं इससलिए इसको सोई स्कल्ड वाइपर कहते हैं तिकि जो इसके स्क क्या गजब का यह सांप है दोस्तों मैंने पहली बार इसको आज रेस्क्यू किया है तो मैं काफी खुछ हूं और जल्दी सांप को बाहर निकाल लेते हैं भी महीं काफी एक्स्टाइट हों कि आज मैंने एक-69ी कर रेस्क्यू किया है इसे पहले हमनेनि च्टिस्टक को सोई स्कल्ड जामज कर काफी घलती थी लेकिन वाक्री में इसमें काफी प्रेक हैं इनका पैट्रन बले ही मिलता चुलता होगा लेकिन वह साइज में नहीं वाइपर पेड़ पर नीच चड़ते हैं बहुत सी कुछ जानकरिया उनसे मिली तो दोस्तों यह साप वाके में खतरनाग है और ऐसा साप काटने पर जाड़ फुग के चक्क्र में बिल्कुल ना पड़े सीधे ओस्पिटल जाएं ट्रिट्मेंट लेका कि समय रहते हुए अपने आपको बचा सकें यह साप ऐसा साप है कि कोब्रा साप को मास से कई वार रेंडिल कर सकते हैं लेकिन इस साप को बिल्कुल भी नहीं करेंगे यह बड़ रसा के लाइक साप नहीं इसलिए मैं इसको ज्यादा तर इसके बारे में आपको बिल्कुल इसके बारे देखा है कि इसकी आवाज किस तरीके से आती है यह अपने ताउचा को रगर करेंगे एक कमाल की आवाज उत्पन कर रहा है जो काफ़ ड्रावनी है बेहत ड्रावनी है और ये एक ही जगे भी इस तरीके से गूम लेता है जैसे किसी साइकल की चैन बाइक की चैन एक जगे गूमती है वैसी तरीके से आप देखेंगे जो ये सरीर से जो व्वाज उत्पन कर रहा है इसकी बोडी से या वाज आ रही है वो कोवरा के फुफ़कारने से भी काफ़ी ड्रावनी है बने सरीर को आपस में रहकरण के और ईक आवाज उत्पन करते है और ये वो साफ है दोस्तो बे बज़े हमला कर लेता है लेकिन आज तो इसके पास एक बहुत बड़ी बज़े है क्योंकि हमने इसको एक जगे से दूसरी जगे पे ट्रांस्प्लांट किया है इसके पास एक बहुत बड़ी बज़े है जो ये हमला करी लेते हैं आप देख सकते यह मोटर साइकल की चैन की तरह एक ही जगे पर अपने आपको गुमा रहा है इसे सोई स्कल्ड वाई पर रिशी लिए कहते हैं दोस्तों इसके आवाज काफी खोफनाक है और यह हमला भी कर लेता है लगबग अपनी सरीर का 60% इस्सा उतनी दूरी तक यह उचल के स्प्रिंग की तरह हमला कर लेता है ठीक है दोस्तों इस साप को बिना देर की अब बाहर निकालते हैं काफी ड्रावना दिखने वाला है दिखने वाला ही नहीं है तो इसको भी जल्दी ही बाहर निकाल देते हैं और यह देखिए इसकी जो इसकी जो इस्ताइल है मुझे काफी पसंद आ रहा है और यह इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यह अपने सरीर को रगड़ कर एक अजीब सी आवाज उत्पन कर रहा है आप सुन भी रहे होंगे साइथ एक बार मैं अपना ओडियो बंद करके इसका ओडियो सुना रहा हूं आपको तो सुनिए दोस्तों सच कहूं तो यह इसके फुफकारने की आवाज नहीं है इसके बोड़ी को आपस में रगड़ने से बनीवी उत्पन होने वाली दोनी है जो इसके नाम से काफी मिलती है तो बहुत जल्द इस साब को रिलीज करेंगे और यह इस चट्टान पर बिल्कुल छलावरन इसका इसी प्रकार से बनावा है कि चट्टान पर निकलते ही आपको ठीक से नजर भी नहीं आएगा कि मैं इसके साथ पहली बार ही आज पालिटी सफेट हूँ तो देख सकते हैं यह इस चट्टान पर किस तरीके से मैच हो जाएगा तो कहती है तो यह देए पंशे में आते ही अपने आपको आज-ाज मैसुष कर रहा है सुवे सुबे का इस समय है हमने इसको बहुत जल्ब जाते ही इसको वाव वाव इसके चाल काफी अच्छी चाल है इसकी काफी रोमान सक्चाल के साथ ये कमाल है इसकी लम्बाई करीब 2 फिट के आज-पास है जो इसकी इस्टेंडर्ड साइस है और ये रेकिस्तान में بھی मिल जाते हैं और पाड़ी छेतर में भी मिलते हैं इस चट्टान से इसका लगबग पिच्यान में फीजदी कलर और पेटर्न इससे मिल गया है, शायद आपको वीडियो में विए चीक से नजर नहीं आ रहा होगा, हल्चल के बगर तो ये साप ऐसी जगह पे जल्दी से नजर ही नहीं आएंगे, इस पेटर्न को इसको छलावरन करी जा रहा देखिए दोस्तों ये वाइपर प्रजाती का साप है, सोई सकल्ड वाइपर इसे कहा जाता है, और ये बेवज़े ही कई बार हमला कर लेते हैं, और आज इसके पास हमला करने के लिए बहुत ही बड़ी वज़े है, क्योंकि हमने इसे सुबह सुबह ही एक बात् होता है, लेकिन वो थोड़ा सा लंबा और पतला होता है, और इसके कलर में थोड़ा सा वाइडनेस ज्यादा होता है, ये ब्राउन कलर का आप देख सकते हैं, इस चट्तान से काफी मैच हो गया है, ये पूरी तरीके से, इसमें बड़ा हुआ पूरा पैटरन इसे मिल रहा ह आप केमरे में भी इसको ठीक से नहीं देख पा रहे होंगे, तोड़ा सा नजदिक से लेंगे इसको, इसकी आखे बिल्कुल ही बिल्ली की तरह होती है, ये रात को विच्छन करने वाले साप होते हैं, ज्यादा तर ये रातरी में ही निकलते हैं, और ये साइद रात को ये लेकिन ये किसी बातरूम में कैद हो गया था, हमने इसको एक बातरूम से रेस्क्यू किया है, विराट नगर से करीब 8 किलो मेटर की दूरी पर ये पापड़ा गाम है, वहां से हमने इसको रेस्क्यू किया, और अब रिलीज करने के लिए इस पाड़ी चेतर में आएं, है तो बेहत ध्रावनी है दोस्तों, ओ यह देख सकते हैं कितना खोपनाक साहँ पही है, जहर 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 जहर, इसने मेरी इस ट्रिक की हैंडिल पर थोड़ा सा वेनम वाइट के साथ रिलीज किया है, आपको साहिद नजर आ रहा होगा, देख रहे होंगे जो गीला गील है, यहां तक कि उसको मार भी देते हैं दोस्तों, यह वो साप है, आप इसके आवाज खुले में भी सुन पा रहे होंगे, क्योंकि डिबी में साहिद थोड़ी अच्छे से सुनाई दे रही थी, यह देखिए दोस्तों, यह लंबाई में कम, मोटाई में थोड़े जादा हो बहुत ही, एक्साइट हूँ और काफी खुषी मिलियικά मुझे, क्योंकि मुझे इस सब्सक्राइब की साथ काम करने का मोचा पहली बार मिला है, इससे पहले हमने बहुत सार już साप का रेस्क्यू किया है लेकिन यह सांप हमारी लिस्ट में पहली बार या एक बार हम नवंबर में काफी खुश हुए थे लेकिन वह कैट इसने का यह देखिए इसके स्कल्स काफी उबड़ खाबड़ और खुरदर है इनी उबड़ खाबड़ स्कल्स से यह आवाज निकालता है विसलिए ने शॉट स्कल्स कल्स कहते हैं इस साफ को फोस्ट सें बिल्कुल भी रेस्क्यूआ ए रिलीज नहीं कर सकते क्योंकि वो शांप है यह मोखा ही नहीं है यह उस सांप हा लाइक हम कोबने को भी वहाई से राज क्तर लाका लिए से अबर इस शांति को आप कि किसी तूफान की तरह भी देख सकते हैं अभी है ना तुमला कर रहा है ना आवाज निकाल रहा है लेकिन बहुत खौफनाक साफ है यह इस जीप से पूरा पता लगा रहा है कि यह इस तरीक है इसके खाने से कोई फाइदा नहीं होने वाला पर बहुत ही खतरनाक यह साफ ड्र कि यह पहली बार हमारे रेस्क्यू में है तो यह अमारे लिए एक मेहमान की तरह है चलो मेहमान को अपने एरिये में छोड़ देते हैं आप देख सकते हैं इसके काफी मतवाली चाल है और यह मतवाली चाल के सारे अपकी जगें डून रहा है भी जाद नांतिक है थैश कड़ जागे है पूछ करनाश बिलकूल के मुला हुआ ले ठीक है दोस्तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को सेर करें ताकि इन जियों को और भी ज़्यादा तादात में बचा सकें लोगों तक यह सूसना ही पहुंचें और हम इनको रेस्ट्यू करके जंगलों में छोड़ें दिनने बादे